नमस्कार, Breaking News the public में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि देश के अंदर, प्रदेश के अंदर ज्ञानवापी मस्जिद का सच हर कोई जानना चाहता है। आखिर ज्ञानवापी मस्जिद की कहानी क्या है, हर कोई जानना चाहता है। लेकिन इसी बीच BJP के कुछ लोगों के द्वारा मार्केट के अंदर भ्रम फैलाया जा रहा है। BJP के कुछ प्रवक्ता विवादित टिप्पणी कर रहे हैं, जिसके बाद BJP पार्टी उन्हें सस्पेंड भी कर रही है, BJP पार्टी से उन्हें बाहर भी निकाला जा रहा है और अब हिदायत भी दी गई है BJP के नेताओं को कि मामलों पर चुप रहें, मामलों पर अपनी चुप्पी साधे रखें। जी हाँ, यह आखिर ये काम किसने शुरू किया है? आखिर हिंदू मुस्लिम भाईचारा खत्म करने का काम, मंदिर मस्जिद को एक दूसरे के सामने रखने का काम किसने शुरू किया है? जनता जवाब मांगती है कि आखिर किसने शुरू किया है। चलिए डिटेल में चलते हैं। आपको बताना चाहूंगा कि कानपुर और नुपुर शर्मा विवाद से BJP काफी सतर्क हो चुकी है। जिस प्रकार से दंगे यहां पर फैले हुए हैं, जिस पर कार्रवाई हो रही है, वहीं पर UP के प्रवक्ताओं को डिबेट से बचने की हिदायत दी गई है। UP के प्रवक्ताओं को कहा गया है कि आप चुप रहिए। पार्टी समय समय पर अपने प्रवक्ता के लिए कार्यशाला आयोजित करती है। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली बातों को कहने से बचना एक नियम है। कानपुर हिंसा और पूर्व प्रवक्ता नुपुर शर्मा के बयान पर हुए विवाद के बाद भारतीय जनता पार्टी काफी अलर्ट नजर आ रही है। खबर है कि उत्तर प्रदेश के प्रवक्ताओं से न्यूज चैनल की बहस में दोनों मुद्दों पर बात नहीं करने के लिए कहा गया है। खास बात यह है कि पैगंबर मोहम्मद पर की गई टिप्पणी के चलते भाजपा ने शर्मा को पार्टी से निलंबित कर दिया था। इकोनॉमिक टाइम की रिपोर्ट के अनुसार UP भाजपा के एक प्रवक्ता ने कहा कि हमें कानपुर मुद्दे पर होने वाली बहस में शामिल नहीं होने के लिए कहा गया है। देखा गया है कि कई बार एंकर आपको कुछ कहने के लिए घेर लेते हैं। अगर आप मुद्दे पर अपना बयान सुरक्षित रखते हैं तो आपके एक पुराने बयान को सामने लाया जाता है और आपको कुछ ऐसा कहने के लिए मजबूर किया जाता है जिससे आप अल्पसंख्यकों के विरोधी लगे। एक अन्य प्रवक्ता ने कहा कि कानपुर घटना समेत पूरे मामले पर वहीं पर एक बड़ी टिप्पणी भी देख सकते हैं। आंख दिखाने वाले ओआईसी देश अनजान फलों के लिए भारत पर निर्भर। वहीं पर आपको बता दें कि शर्मा के बयान का बचाव किया। प्रवक्ता ने कहा कि उन्होंने बहस करने जैसा कुछ नहीं बोला, लेकिन इस्लामिक देशों के अपने धर्म को लेकर चरम नजरिए के चलते मामला बड़ा हो गया। बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्य में कानून और व्यवस्था के उल्लंघन पर कड़ी प्रतिक्रिया देते रहे हैं। ऐसे में कानपुर मामले में उनकी चुप्पी पर सवालों के घेरे में है। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक ने सार्वजनिक तौर पर कानपुर मुद्दे पर बोला। रिपोर्ट के अनुसार पार्टी के सूत्रों ने सीएम का बचाव किया। जी हां, सीएम का बचाव आप देख सकते हैं किया गया है। प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के साथ व्यस्त थे।
साथ ही यह कि मामले तेजी से सुलझ गया और उन्होंने अलग से बयान जारी नहीं किया। एक अन्य प्रवक्ता ने कहा कि पार्टी समय समय पर अपने प्रवक्ताओं के लिए कार्यशाला आयोजित करती रहती है। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली बातों को कहने से बचना एक नियम भी बनाया गया है। इसको लेकर आप क्या सोचती हैं, कमेंट कर सकते हैं। जुड़े रहिएगा the public के साथ, बने रहिएगा। जय हिंद।